हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट मैथ्स के वीक नंबर सिक्स की worksheet को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस worksheet का टॉपिक है addition and subtraction of two digit numbers. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, Complete the magic square using numbers 11 to 19 in such a way so that addition from all sides equal 45। बच्चों यहाँ पर ये मैजिक स्क्वायर ग्रिड दिया गया है, इसमें 11 से 19 के नंबर को इस तरीके से मैनेज करना है, कंप्लीट करना है, ताकि इनका जब हम चारों तरफ से इसको प्लस करें, ऐड करें, तो इनका जो एडिशन हो वो 45 हो। तो यहाँ पर बच्चों नंबर है 18, 14, 12, 16, 15। तो बच्चों 18 और 14 कितने होते हैं? एट फोर ट्वेल्व का टू, कैरी वन, वन और वन, टू और वन थ्री। तो थर्टी टू में हम कितने नंबर प्लस करें कि हमारा जो टोटल हो वो फोर्टी फाइव हो। तो हम थर्टी टू में थर्टीन प्लस करेंगे तो हमारा कितना होगा? फोर्टी फाइव होगा। ऐसे ही फोर्टीन और ट्वेल्व को हम प्लस करेंगे तो कितना होगा? ट्वेंटी सिक्स। तो ट्वेंटी सिक्स में हम कितने नंबर प्लस करें कि हमारा टोटल फोर्टी फाइव हो, तो हम इसमें नाइनटीन प्लस करेंगे। अब बच्चों इसी तरीके से सिक्सटीन और ट्वेल्व, सिक्सटीन और ट्वेल्व का टोटल कितना होगा? सिक्स टू एट, वन और वन टू। तो ट्वेंटी एट में हम कितना नंबर प्लस करें कि हमारा टोटल फोर्टी फाइव हो, तो इसमें हम सेवनटीन प्लस करेंगे। इसी तरीके से अगला नंबर है एटीन और सिक्सटीन। एटीन और सिक्सटीन में हम कितने प्लस करें कि हमारा टोटल नंबर फोर्टी फाइव हो, तो बच्चों एटीन और सिक्सटीन कितने होते हैं? थर्टी फोर होते हैं। तो थर्टी फोर में हम इलेवन प्लस करेंगे, जिससे हमारा टोटल होगा फोर्टी फाइव। तो बच्चों यदि हम इसे इस तरीके से प्लस करेंगे तब भी इसका टोटल कितना है? फोर्टी फाइव है। यदि हम इसे इस तरीके से प्लस करते हैं तब भी इसका टोटल कितना है? फोर्टी फाइव है। अब बच्चों question number two, look at the number grid and answer the following question. बच्चों यहाँ पर नंबर ग्रिड को देखिए और क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। फर्स्ट है fifth number to the right side of eleven. Eleven की राइट साइड से पांचवा नंबर कौन सा है? ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन। तो पांचवें नंबर पे कौन सा है? सिक्सटीन है। नेक्स्ट है the number exactly below fifty one. Fifty one के बिल्कुल नीचे कौन सा नंबर है? तो बच्चों ये है फिफ्टी वन, इसके बिल्कुल नीचे है सिक्सटी वन, तो यहाँ पर लिखेंगे सिक्सटी वन। नेक्स्ट है the number between seventy five and seventy seven. बच्चों सेवेंटी फाइव और सेवेंटी सेवन के बीच में कौन सा नंबर है? तो बच्चों यहाँ पर देखते हैं सेवेंटी फाइव और सेवेंटी सेवन, इनके बीच में है सेवेंटी सिक्स, तो यहाँ पर लिखेंगे सेवेंटी सिक्स। नेक्स्ट है the number exactly above forty three. तो बच्चों बिल्कुल फोर्टी थ्री के ऊपर कौन सा नंबर है? तो यहाँ पर है फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री के ऊपर है थर्टी थ्री, तो यहाँ पर लिखेंगे थर्टी थ्री। नेक्स्ट है फोर्टी एट और फोर्टीन को हम प्लस करेंगे तो कितना होगा टोटल? सिक्सटी टू। कैसे? एट और फोर, ट्वेल्व का टू, कैरी वन, फोर और वन फाइव और कैरी प्लस कर लेंगे वन जो है तो कितना हो जाएगा? सिक्स, तो हो गया टोटल सिक्सटी टू। नेक्स्ट है थर्टी नाइन में से हम ट्वेल्व को माइनस करेंगे तो कितना आंसर होगा? Twenty seven.
अब है बच्चों question number 3, look at the given calendar and answer the following question. अब बच्चों दिए गए कैलेंडर को देखिए और क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। Fifth number to the left side of 11, 11 की लेफ्ट साइड से पांचवा नंबर कौन सा है? तो बच्चों 11 ये है, इसकी लेफ्ट साइड ये है, तो यहाँ से पांचवा नंबर क्या होगा? 1 2 3 4 5, तो पांचवा नंबर है 6, तो यहाँ पर लिखेंगे 6। नेक्स्ट है the number exactly below 14, 14 के बिल्कुल नीचे का नंबर कौन सा है? तो 14 ये है, इसके बिल्कुल नीचे कौन सा नंबर है? 21, तो यहाँ पर लिखेंगे 21। नेक्स्ट है the number between 19 and 21। बच्चों 19 और 21 के बीच में कौन सा नंबर है? तो 19 बच्चों यहाँ पर है और 21 यहाँ पर है, तो इसके बीच का नंबर है 20, तो यहाँ पर लिखेंगे 20। नेक्स्ट है the number exactly about 27, 27 से बिल्कुल ऊपर वाला नंबर कौन सा है? तो 27 यहाँ पर है, इसका ऊपर वाला नंबर है 20, तो यहाँ पर लिखेंगे 20। 18 प्लस 9 कितने होते हैं? 8 और 9 कितने हुए? 17 का 7 कैरी 1, 1 और 1 ये मिलाकर कितना हुआ? 2, तो टोटल हो गया 27। 30 में से हम 8 माइनस करेंगे तो कितना होगा? 22। अब है बच्चों question number 4, solve the following questions. 2 और 1 कितने होते हैं? 3, 3 और 1 4। नेक्स्ट है 6 और 2 कितने होते हैं? 8, 5 और 2 कितने होते हैं? 7। नेक्स्ट है 6 में से 3 को माइनस करेंगे तो 3 आएगा, 7 में से 4 को माइनस करेंगे तब भी 3 आएगा। अब है बच्चों life skill, watch and calendar. Look at the clocks, यहाँ पर घड़ी को देखिए and write the time in the space provided, और दिए गए स्पेस में टाइम लिखिए। तो बच्चों फर्स्ट जो घड़ी है इसमें कितना टाइम हो रहा है? बच्चों यहाँ पर देखेंगे, सबसे पहले समझते हैं टाइम को हम कैसे देखते हैं। बच्चों जब हम टाइम शुरू करते हैं तो कहाँ से करते हैं? 12 से। 12 और 1 मान लेते हैं, तो इसके बीच में कितनी मिनट होती है? 5 मिनट। तो ऐसे ही जितने भी नंबर्स हैं 12 से लेकर वापस 12 तक, तो इन सभी में 5 5 मिनट्स होते हैं। इनमें 2 हैंड्स होते हैं, तो इसमें हैंड कौन कौन से होते हैं? एक तो होता है बच्चों आवर का हैंड जो छोटा वाला होता है, और ये होता है बच्चों मिनट का हैंड। अब हमें बताना है कि इस क्लॉक में कितना टाइम हो रहा है। तो जो आवर का हैंड है वो 2 और 3 के बीच में है, और जो मिनट का हैंड है वो है 9 पर। तो it means यहाँ पर टाइम कितना हो रहा है? टू बजकर फोर्टी फाइव मिनट्स। अब है बच्चों नेक्स्ट क्लॉक, इस क्लॉक में कितना टाइम हो रहा है? यहाँ पर आवर का हैंड है 4 पर और मिनट का हैंड है 12 पर। It means यहाँ पर 4 ओ क्लॉक 4 बजे हैं। नेक्स्ट क्लॉक में टाइम कितना है? यहाँ पर बच्चों जो आवर का हैंड है वो 6 से थोड़ा सा आगे है और जो मिनट का हैंड है वो है 3 पर। It means यहाँ पर टाइम हो रहा है सिक्स बजकर फिफ्टीन मिनट, यानी कि सवा छः बजे हैं। अब है question number 2, draw the hands of each clock as per the time given. बच्चों यहाँ पर क्लॉक के हैंड्स को उसी तरीके से ड्रॉ करना है जैसे कि यहाँ पर टाइम दिया गया है। टाइम है यहाँ पर टू ओ क्लॉक, 2 बजे हैं, तो 2 कब बजेंगे? जब हमारा आवर का हैंड 2 पर होगा और मिनट का हैंड 12 पर होगा। नेक्स्ट है बच्चों 6:30, तो 6:30 कब होते हैं? जब हमारे आवर और मिनट के दोनों हैंड 6 पर होते हैं।
नेक्स्ट है एट फोर्टी फाइव, आठ बजकर पैंतालीस मिनट कब होते हैं? जब बच्चों हमारा जो आवर का हैंड है वो नाइन और एट के बीच में हो और जो हमारा मिनट का हैंड है वो नाइन पर हो, तब कितना समय होता है? एट बजकर फोर्टी फाइव मिनट्स। नेक्स्ट है given below are some festivals of two thousand twenty one. नीचे कुछ टू थाउजेंड ट्वेंटी वन ईयर के फेस्टिवल्स दिए गए हैं। Look at the calendar, calendar को देखिए and write the days on which these festival fall. और बच्चों उन डेज को लिखिए, उन डेज के नाम को लिखिए जब ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किए गए। अब है बच्चों फेस्टिवल है मकर संक्रांति। डेट क्या थी? फोर्टीन जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन। इसका डे हमें बताना। बच्चों देखते हैं जनवरी के कैलेंडर में फोर्टीन डेट, फोर्टीन बच्चों यहाँ पर है, फोर्टीन का डे है थर्सडे, यहाँ पर थर्सडे लिखेंगे। नेक्स्ट है रिपब्लिक डे, तो यहाँ पर देखेंगे ट्वेंटी सिक्स जनवरी का कौन सा डे है, तो बच्चों ये है ट्यूसडे का, यहाँ पर ट्यूसडे लिखेंगे। नेक्स्ट है महाशिवरात्रि इलेवन मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, तो मार्च में इलेवन डेट को कौन सा डे था? थर्सडे था, तो यहाँ पर थर्सडे लिखेंगे। नेक्स्ट है होली, होली थी ट्वेंटी नाइन मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी one में, तो ट्वेंटी नाइन मार्च का डे देखेंगे क्या है, तो ट्वेंटी नाइन मार्च का डे था मंडे, तो यहाँ पर मंडे लिखेंगे। नेक्स्ट है ईद उल फितर फोर्टीन में, अब बच्चों मई का कैलेंडर देखेंगे, फोर्टीन का डे क्या है देखते हैं, फोर्टीन डेट यहाँ पर है, इसका डे है फ्राइडे, तो यहाँ पर लिखेंगे फ्राइडे। नेक्स्ट है बुद्ध पूर्णिमा, बुद्ध पूर्णिमा थी ट्वेंटी सिक्स मई की, किस डे में सेलिब्रेट हुई? तो बच्चों देखते हैं ट्वेंटी सिक्स मई इसका डे था वेडनेसडे, बुधवार, तो यहाँ पर वेडनेसडे लिखेंगे। अब है बच्चों संस्कार शाला, if hard work is your weapon then success will be your slave. यदि हार्ड वर्क आपका वेपन है तब जो सफलता है वो आपकी गुलामी करेगी। फूड आइटम है eat red colour food item. बच्चों आज आपको रेड कलर का कोई भी फूड आइटम खाना है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि apple, watermelon, carrot, tomato, beetroot, red pulses etcetera. Family fun time में गेम है कैरम या ludo. Play with your family and friends, अपने दोस्तों के साथ और फैमिली के साथ खेलें। Activity is list the names of circular objects from your nearby. बच्चों आप अपने आसपास की सर्कुलर ऑब्जेक्ट्स जो हैं, जितनी भी सर्कुलर शेप की चीज़ें हैं उनके नाम लिखेंगे। Daily routine, include the following habits in your daily routine. बच्चों यहाँ पर कुछ हैबिट्स दी गई हैं, इन्हें आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे, सम्मिलित करेंगे। Begin your day by greeting your parents, अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके उन्हें नमस्ते करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, एक दिन में दो बार ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त रूप में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित भोजन लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और अपने हाथों को लगातार धोते रहें। Complete your homework on time, और अपना गृह कार्य समय से करें।
Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.